हेलो प्रेंड्स आप सभी का विलकम करता हूँ मैं आपके अपने चैनल आमीर बर्ड आईवरी में आज का वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्यूंकि आज के इस वीडियो के अंदर मैं अपने बर्ड सेट अप के लिए कुछ न्यू बर्ड पर्चेस करने वाला हूँ मुझे कहां पता था कि मेरे बर्ड के साथ ही एक कुछ होगा और साथ ही मैं एक न्यू बर्ड सेट अप का मैं अपडेट भी दूँगा यानि सेट अप का वीडियो भी आएगा इसी वीडियो के अंदर और लेते वक्त में बर्ड कौन-कौन सी बातों का खयाल हूँ वो भी आप सदी के साथ में शेयर करूंगा तो अगर आप चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को इंट तक ज़रूर देखिए की बढ़र मैं वीश आपके सवा लेजो तो सी साथ कना प्राप जो टो चैनल ह मैं हूश जिस खुशी के साथ में जो मैंने वीडियो स्टार्ट किया था तो जो बर्ड मैंने पर्चिस किया था जो कि वाइट फेस की पेर थी और यह फिमेल थी वाइट फेस की और दोनों भी बटर्फ्लाइ स्प्लिट थे तो मैंने अपने एक दोस्त के पास से इसे पर्चेस किया था तो सेटप का वीडियो भी मैं उनके बनाने वाला था लेकिन बारिश के वज़े से मैंने बनाया नहीं और जैसे ही लाकर मैंने अपने बर्ड सेटप के अंदर इसे छोड़ा था तो रात में चुहे ने जो है अटेक कर दिया इस फीमेल के ओपर उसे के साथ में मेरे जो दूसरे भी पेर वागरा है जैसे की यह आप देख सकते हो यह पार ब्लू आफ लाइन दोनों भी पार ब्लू आफ लाइन को जो है डैमेज किया है बर्ड ने यानि चुहे ने जो है डैमेज किया है उसी के साथ में इसे भी थोड़ा काटा है यह चुहे ने आटेक किया है रात में और इससे पहले कभी भी मेरे पास जो है ये प्रॉलम नहीं आया था ये फर्स्ट टाइम ही मेरे पास ऐसा प्रॉलम आया आप केज के अंदर भी देख सकते हो और जिस खुशी के साथ मैंने ये बर्ड पर्चेस किये थे कि मैं भी अभी बटरफ्लाय वर्किंग की पेर रखू आपके साथ में जो भी शेयर करूँगा इंफॉर्मेशन तो ऐसा कुछ भी नहीं हो सका और हाला कि इसे जब मैंने मॉर्निंग के अंदर देखा तो बर्ड को चेक किया है मैंने खाली इसके नाखुनी कट हुए थे बाकी बॉड़ी और भी पूरी क्लिन करके मैंने देखी लेकिन बर्ड जो है पूरा ही याने डाउन हो चुका था गरदन को अपनी झुकाया हुआ था एक तो रिजन इसका ये हो सकता है कि बर्ड ड़ गया होगा क्योंकि बहुत बार आचानक से अगर चुहा वञ़ड़ा देखते हैं बर्ड कभी कबार या फिर साप वगर देखत तो भी जो है बर्ड आचानिक से एक्सपायर हो जाते हैं लेकिन मुझे लागा नहीं था कि इस तरह से होगा तो इसका भी खाली मेरे पास मेल ही बचा है यह वीडियो बनाने का मकसद भी नहीं था मेरा लेकिन जो मेरे पास हुआ जो चीज मैंने एक्सपिरियंस की वही आप सभी के साथ में शेयर करा